नमस्कार मनार्सी थाली में मैं सिंपी अग्रारी आपका स्वावत करती हूं आजम बनाने जा रहे हैं पनीर टिका पनीर टिका बनाने के लिए हमें चाहिए पनीर श्रिम्ला मिर्च टमाटर प्याज दही कसूरी मेथी भूना जीरा पाउडर काली मिर्च पाउडर चाट मसाला गरम मसाला लाल मिर्च पाउडर काला नमक भूना बेशन लेमन जूस और नमक हम बाउल में आधा कब दही ले रेते हैं एक चम्मच काली मिर्च पाउडर दो बड़े चम्मच लेमन जूस दो चम्मच भूना जीरा पाउडर दो चम्मच चाट मसाला आधा चम्मच काला नमक दो चम्मच गरम मसाला कसूरी मिथी अच्छे फ्लेवर के लिए हम डालते इसमें और इसे क्रस्ट करके डालते हैं नमक टेस्ट के निशर लाल मिर्च पाउडर श्पाईसी बनाने के लिए बूना हुआ बेशन भी डाल देते हैं आप चाहे तो कच्छे बेशन दाल सकते हैं अब आम इसमें तेल सब्सकिना को में बहुत ही अदुद कंटिया हुआ है और सऽिhr Out serite इपिशन ध्रोग लिए करम में विर्च पाउडर दल इसमें लालमेश काउडर out अब ते इसमें का कलर में बहुत है जाता है अब देक सकते हैं कितना अच्छा कलर आया हुआ है गष्टे से फ्रेट लेता है और अब अब इसमें डालेंगे पनहीर और इसे हलके हाथ्टों से चम्मश की हल्प से मिक्स करेंगे अब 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 इसमें डालेंगे टमाटर, सिंदा मिस और प्याज इन तीनों को डालकर हम इसे 15 मिनट के लिए धका रख देता है अब आप गरम करते हैं और इसमें थोड़ा से घी लगा सकते हैं अच्छा है तो बटर भी लगा सकते हैं हम पलतीका को शेक लेते हैं 2 मिन तक इसे उप अच्छी तरह से उप नीचे करके पलत के शेक लेना है अब इसे प्रेपर निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी बचे हुए पनीच और स्वावी चब्जों को शेख लेते हैं ये शेख लेया है और पनीच का रेडी है चुका है अब इसके साथ हम ग्रिन चटनी भी रेडी कर लेते हैं इन चटनी बनाने के लिए हमने लिया है पुदीना धनिया पत्ती एक मिर्च दो चम्मच हम्चुर नमक टेस्ट के निसार एक चम्मच लेमन जूस आधा कप दही आब हमें से पीज कर नहीं तयार कर लेता है पनेटिका के साथ चटनी सर्व करिए और प्लेज हमाय चैनल को सब सब्सक्राइब कीजिए धनलेवाद